नमस्कार, रूस की धरती से मैं Manish Jha एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। आज का दिन वाकई बहुत खास है। आज का दिन इसलिए खास है क्योंकि आज हमारी मुलाकात हुई प्रेसिडेंट पुतिन के गुरु कहे जाने वाले अलेक्जेंडर दुगिन से, और उन्होंने जो बातें कही है वो पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा मैसेज है। आज हम आपको बताएंगे कि दुगिन से हमारी मुलाकात में उन्होंने क्या कुछ कहा, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि दुगिन कौन है और दुगिन की बात क्यों महत्वपूर्ण रहती है, और आज हम अपने दर्शकों को बताएंगे कि आज का दिन क्यों खास है। देखिए, आज दारिया दुगिन का जन्मदिन है। अगर अगस्त के महीने में Ukraine की तरफ से जो आतंकी हमला हुआ था वो हमला नहीं हुआ होता तो आज दारिया 30 साल की होती। और आज जन्मदिन के मौके पर मुझे अलेक्जेंडर दुगिन मिले, दारिया दुगिन के पिता और रूस के मौजूदा समय में सबसे बड़े दार्शनिक। कहा जाता है कि यह अलेक्जेंडर दुगिन की सोच थी कि रूस को Ukraine पर आक्रमण करना चाहिए, और उनकी सोच के मुताबिक ही प्रेसिडेंट पुतिन ने रूस को इस युद्ध के लिए तैयार किया और फिर Ukraine पर आक्रमण हुआ। तो इसीलिए अलेक्जेंडर दुगिन की अपनी एक खासियत है, अपनी एक शख्सियत है और रूस Ukraine युद्ध में उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका है। लेकिन अगस्त के महीने में जब अलेक्जेंडर दुगिन को टारगेट करने के लिए Ukraine की तरफ से आतंकी हमला हुआ, मास्को से 50 किलोमीटर दूर स्थित जखरोवा स्टेट में एक कार में बम प्लांट किया गया। उसमें अलेक्जेंडर दुगिन को बैठना था, लेकिन उसकी जगह पर उनकी बेटी दारिया दुगिन बैठी और वो मारी गई। उसके बाद से अलेक्जेंडर दुगिन लगातार चुप थे। लोगों को लगा या पूरी दुनिया को लगा कि दुगिन अब पुतिन का समर्थन नहीं कर रहे हैं, और खास करके खेरसोन से जब रूस की सेना पीछे हटी तो फिर उनके स्टेट्समैन कुछ ऐसे आए जिनको लेकर ये कहा जाने वाला कि दुगिन और पुतिन के बीच मतभेद हो गया। तो इन तमाम बातों को लेकर जो लोगों के मन में उत्सुकता थी, पूरे दुनिया के मन में उत्सुकता थी, तो आज मेरे लिए मौका था जब मैं अलेक्जेंडर दुगिन के से मिला तो मुझे वो तमाम सवाल पूछने थे। तो इसलिए जब मैंने उनसे पूछा, सबसे पहला सवाल मेरा यही था कि ये बताइए ये युद्ध कब खत्म होगा, और उसका जवाब जो था वो वाकई में रोंगटे खड़े कर देने वाला है। जब अलेक्जेंडर दुगिन ने मुझे कहा कि इस युद्ध के खत्म होने की सिर्फ दो ही संभावनाएं हैं। पहली संभावना है जब युद्ध में रूस की विजय होगी, और जब तक विजय नहीं होता है तब तक रूस लड़ता रहेगा। उन्होंने कहा कि हमें भी पता है कि यह आसान नहीं है और ये जल्द नहीं होने वाला है, लेकिन रूस की लड़ाई जारी रहेगी जब तक वो विजयश्री को हासिल नहीं कर लेता है। लेकिन उन्होंने कहा कि दूसरी संभावना यह है कि ये युद्ध तब खत्म होगा जब पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। और उनके कहने का मतलब ये था कि अगर रूस विजय नहीं हासिल कर पाएगा, अगर रूस को ये लग रहा है कि वो अमेरिका और nato देशों से लड़ते हुए हार सकता है, तो वैसी स्थिति में फिर रूस न्यूक्लियर बम के इस्तेमाल से नहीं हिचकेगा। और अगर रूस परमाणु बम का इस्तेमाल करेगा तो आप समझ सकते हैं कि फिर रूस और nato के बीच जो भयानक लड़ाई होगी उसमें दुनिया का सर्वनाश होगा। ये बात अलेक्जेंडर दुगिन मुझसे कह रहे थे, tv 9 से कह रहे थे, पूरी दुनिया से कह रहे थे कि इस युद्ध का भविष्य क्या है। तो इस युद्ध के भविष्यवाणी को लेकर जो बात अलेक्जेंडर दुगिन ने आज कही है वो ना सिर्फ रूस को या भारत को या अमेरिका को बल्कि पूरी दुनिया के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। साथ ही अलेक्जेंडर दुगिन ये भी कह रहे थे कि ये लड़ाई रूस और Ukraine की नहीं है, और ये बात तो सच ही है। बीते 10 महीनों से जिस लड़ाई को हम लोग देख रहे हैं, जहां पर Ukraine सिर्फ आगे मोहरा बना हुआ है, उसके पीछे nato देश की सेनाएं खड़ी हैं, nato देश के तमाम हथियार खड़े हैं, अमेरिका और पश्चिमी देशों के सैनिक वहां मौजूद हैं। और अब तो खुद ब्रिटेन के एक रॉयल नेवी के एक बड़े सीनियर अधिकारी ने इस बात को स्वीकार भी लिया है कि ब्रिटेन के रॉयल नेवी के बहुत सारे सैनिक स्पेशल ऑपरेशन के नाम पर Ukraine में मौजूद हैं। तो इसका मतलब यह है कि सिर्फ ब्रिटेन के सैनिक ही नहीं बल्कि बहुत सारे जो nato या पश्चिमी देशों के सैनिक वो अलग-अलग नाम लेकर अलग-अलग रोल में Ukraine में मौजूद होकर रूस से लड़ रहे थे। और इस बात का रूस को अंदाजा था। इस बात की जानकारी प्रेसिडेंट पुतिन को है, इस बात की जानकारी अलेक्जेंडर दुगिन को है। इसीलिए आज अलेक्जेंडर दुगिन ये कह रहे थे कि हमारी लड़ाई Ukraine के साथ नहीं है, हमारी लड़ाई उस यूनिपोलर वर्ल्ड चलाने वाली मानसिकता के खिलाफ है, यानी वो अमेरिकी सुपर पावर से हम लड़ रहे हैं और अमेरिकी सुपर पावर के साथ उनको समर्थन करने वाले देशों के साथ रूस की लड़ाई है। ये बात अलेक्जेंडर दुगिन मुझसे बता रहे थे। दुगिन का मैं जिक्र इसलिए करता हूं क्योंकि दुगिन ही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने ये सोचा था कि रूस को अपना पुराना गौरव हासिल करना है, रूस को उसी पुरानी साम्राज्य को फिर से प्राप्त करना है जो रूस के महान शासक पीटर के समय में था। और ये बात पुतिन, दुगिन के इस सपने को पुतिन जो है वो पूरा करने में जुट गए थे। और पुतिन भी ये चाहते थे कि रूस उसी पुराने गौरव को हासिल करे, और इसीलिए रूस की सेना जब Ukraine पहुंची तो पुतिन ने इस युद्ध को धर्म युद्ध का नाम दिया। वो लगातार कह रहे थे कि ये रूसी साम्राज्य के लिए, रूसी अस्तित्व के लिए लड़ाई है। तो आज जो दुगिन बोल रहे थे, आज जो दुगिन हमसे कह रहे थे, दरअसल यही पुतिन के दिमाग में था।
तो जो बात पूरी दुनिया जानना चाहती है कि पुतिन के दिमाग में क्या है, तो उन्हें पुतिन के गुरु अलेक्जेंडर दुगिन के बातों को सुनना होगा, जो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ पूरी दुनिया में tv 9 से कही। tv 9 के पर आकर उन्होंने वो बात कही जिनको सुनकर आपको अंदाज़ा लगेगा कि पुतिन के दिमाग में क्यों क्या चल रहा है, क्योंकि पुतिन के दिमाग में जो चल रहा है वही दुगिन के जुबान पर था। और ख़ास करके आज के दिन इसलिए क्योंकि आज दुगिन की बेटी दारिया दुगिन का 30वां जन्मदिन था, इसलिए एक पिता आज अपने दिल से बात कर रहे थे। आज एक पिता वो बात कह रहे थे जिसकी वजह से उन्होंने अपनी बेटी को खोया। आज दुगिन वो बात कह रहे थे जिसके लिए पिछले दशकों से जिस काम को वो दर्शन के रूप में लगातार आगे बढ़ा रहे थे, वो था रूस के कल्चर का, रूस के ट्रेडिशन का, रूस के अस्तित्व का, जिस बात के लिए रूस पश्चिमी देशों से लड़ रहा है और इसमें रूस कहाँ तक आगे बढ़ेगा, इसके लिए अलेक्जेंडर दुगिन जब ये कह रहे थे कि ये लड़ाई आसान नहीं है, ये लड़ाई लंबी चलेगी, ये तुरंत खत्म होने वाला नहीं है और ये लड़ाई तब तक चलेगी जब तक कि रूस विजयी नहीं हो जाता है, और अगर रूस विजयी नहीं हुआ तो वैसी स्थिति में ये पूरी दुनिया के खत्म होने के बाद ये लड़ाई खत्म होगी। तो यानी आज की तारीख में जो लोग ये सोच रहे हैं कि रूस और Ukraine का युद्ध कब खत्म होगा, उन सब के लिए आज अलेक्जेंडर दुगिन की चेतावनी इस दुनिया के खात्मे की सबसे बड़ी भविष्यवाणी साबित हो सकती है, क्योंकि दुगिन ने जो बात कही है वही पुतिन कर रहे हैं, वही पुतिन अमली जामा पहन पहना रहे हैं और उसी के हिसाब से रूस की सेना लड़ रही है। क्योंकि अब रूस की सेना के लिए ये लड़ाई कीव और जेलेंस्की से लड़ाई नहीं है, बल्कि रूस की सेना के लिए लड़ाई रूस के आत्मगौरव, रूस के पहचान और रूस के उस सदियों पुराने परंपरा के लिए वो लड़ाई लड़ रहे हैं, जिसे जब तक रूस हासिल नहीं कर लेगा तब तक रूस लड़ता रहेगा। आज जब आप मुझे देख रहे हैं तो मैं मास्को में मौजूद हूँ। भयानक ठंड है, मौसम यहाँ पर हमेशा की तरह उसी तरीके का है जिसे लेकर रूस का मौसम पूरी दुनिया में कुख्यात है। लेकिन इसके बावजूद जब आसपास मैं देखता हूँ, जब आसपास के लोगों से बात कर रहा हूँ, जब क्रेमलिन से जुड़े लोगों से बात कर रहा हूँ, क्योंकि आज जब मैं क्रेमलिन, आज जब मैं दुगिन से बात कर रहा था तो वहाँ पर रूस के क्रेमलिन के जो एडमिनिस्ट्रेशन के डिप्टी हेड हैं वो खुद मौजूद थे। यानी वहाँ पर प्रेसिडेंट पुतिन ने अपने सबसे खास व्यक्ति को भेजा था अपने गुरु के पास। वो गुरु से बात करके वो वापस गए पुतिन के पास उनका संदेश लेकर। तो आप सोचिए कि आज दुगिन की जुबानी वो बात चल, बात सामने आई जो पुतिन के दिमाग में है या जो पुतिन का ड्रीम है या जिसे पुतिन आगे पूरा करेंगे, क्योंकि ये उनके गुरु का ही आदेश नहीं है, बल्कि ये रूस के उन तमाम लोगों का सपना है जो इस परिकल्पना के साथ जीते हैं कि एक दिन फिर रूस उसी साम्राज्य को का गौरव हासिल करेगा जो रूस के महान शासक पीटर के समय हुआ था। जी हाँ, उसी पीटर का जिन्होंने सेंट पीटर्सबर्ग की स्थापना की थी और उसी सेंट पीटर्सबर्ग में पुतिन का जन्म हुआ था। तो सेंट पीटर्सबर्ग से मास्को आकर क्रेमलिन की सत्ता हासिल करने के बाद पुतिन उसी सपने को पूरा कर रहे हैं जो मौजूदा समय में रूस के रासपुतिन कहे जाने वाले रूस के सबसे बड़े दार्शनिक अलेक्जेंडर दुगिन अपने सिद्धांत, अपने दर्शन के जरिए बता रहे थे रूस को, पश्चिमी देशों को, पूरी दुनिया को। और उनके हिसाब से ये लड़ाई मानवता के, के लिए लड़ाई है। उन दुगिन के मुताबिक ये लड़ाई मानवता और शैतानों के बीच की लड़ाई है। तो आप सोचिए दुगिन इस युद्ध को किस मॉरल हाई ग्राउंड पर लेकर जा रहे हैं। और दुगिन जब ये कह रहे हैं कि इस लड़ाई में रूस मानवता के लिए लड़ रहा है, तो यानी रूस की नज़र में, प्रेसिडेंट पुतिन की नज़र में, दुगिन की नज़र में, रूस की सेना के नज़र में ये एक धर्म युद्ध है और उस धर्म युद्ध को वो तब तक लड़ते रहेंगे जब तक कि रूस को विजय श्री हासिल नहीं होता है। अगर इसी सोच के साथ रूस ये लड़ाई को जारी रखता है तो निश्चित तौर पर फिर इस दुनिया का महाविनाश ही होगा, या फिर पश्चिमी देश जिस दिन ये रियलाइज करेंगे कि अब मानवता के हक में यही आवश्यक है कि इस लड़ाई को यहीं खत्म करें, तो यानी रूस तो हथियार डालने से रहा, या तो रूस विजयी होगा या रूस परमाणु बम का इस्तेमाल करेगा और इस दुनिया को खत्म करने की कोशिश करेगा। तो वैसी स्थिति में मानवता की रक्षा के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए, इस पर अब सबको सोचना होगा, अमेरिका को, पश्चिमी देशों को और भारत जैसे देशों को। क्योंकि दुगिन जब ये बात कह रहे थे कि इस दुनिया को मल्टीपोलर वर्ल्ड की जरूरत है, तो यही भारत की विदेश नीति है। भारत की विदेश नीति का मुख्य भाग यही है कि इस समय एक ध्रुवी या दो ध्रुवी दुनिया की जरूरत नहीं है, इस समय कोल्ड वॉर की जरूरत नहीं है, बल्कि मल्टीपोलर वर्ल्ड की जरूरत है, जहां पर भारत जैसे देश अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सके, वैश्विक शांति में योगदान दे सके। जैसा प्रेसिडेंट जैसा प्रेसिडेंट पुतिन से मिलते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि ये जमाना युद्ध का नहीं है, ये जमाना शांति का है। तो शांति लाने के लिए जरूरी है कि भारत जैसे देश अब ये समझे कि दुगिन के बहाने जो बात रूस आगे करने जा रहा है उसमें भारत जैसे देशों को पहल करनी होगी, आगे बढ़कर शांति स्थापित करने में मदद करनी होगी, वरना दुनिया का सर्वनाश तय है। ये बात कम से कम पुतिन के गुरु दुगिन की जुबानी तो दिख ही रही है, या ये बात समझ में आ रही है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये बात कितनी गंभीर है। तो गंभीर इसलिए है क्योंकि आज जब मैं रूस में मौजूद हूँ और Ukraine में जो कुछ हो रहा है उसे उस पर अगर आप गौर करें तो आप देखेंगे कि ये लड़ाई सर्दियों के मौसम में कम नहीं हो रही है, बल्कि लगातार बढ़ती जा रही है।
कल करीब 60-65 युद्धबंदियों को रूस और Ukraine ने छोड़ा और उसमें से बहुत सारे ऐसे युद्धबंदियों को Ukraine के युद्ध सैनिकों को छोड़ा गया जो बाखमुत की लड़ाई में थे और उसमें अमेरिकन भी थे। यानी अमेरिकन सैनिक भी बाखमुत की लड़ाई में यूक्रेनियन सैनिकों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहे हैं। जब ब्रिटेन, ब्रिटिश सेना के एक बड़े अधिकारी ये कहते हैं कि हमारे सैनिक स्पेशल ऑपरेशन करने के लिए Ukraine में मौजूद हैं, तो आप इसका मतलब ये समझ लीजिए कि इस लड़ाई में केवल जेलेंस्की और उनकी सेना ही नहीं है, बल्कि इस लड़ाई में Ukraine की सैनिक के साथ-साथ अमेरिका, ब्रिटेन और nato के अलग-अलग देशों के सैनिक अलग-अलग भूमिका में, वो बस केवल ये नहीं कह रहे हैं कि हम आधिकारिक तौर पर लड़ रहे हैं, लेकिन कभी ट्रेनिंग देने के नाम पर, कभी हथियार चलाने के नाम पर। और हथियार से याद आया कि व्हाइट हाउस ने ये इस पर इस पर विचार करना शुरू कर दिया है कि वो पैट्रियट मिसाइल को Ukraine को भेजेगा। और पैट्रियट मिसाइल के बारे में कहा जाता है कि पैट्रियट सिस्टम को इस्तेमाल करने के लिए उसे सीखने में काफ़ी समय लगेगा और इसके लिए ज़रूरी है कि अमेरिकी सैनिक वहाँ मौजूद रहें और यूक्रेनियन सैनिकों को वो सिखाएं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो यानी पैट्रियट मिसाइल के साथ सिर्फ हथियार नहीं आएंगे, बल्कि उसे चलाने वाले लोग आएंगे और इस तरीके से ये लड़ाई और अधिक चरम रूप ले लेगी। यानी सर्दियों में जो लड़ाई अभी भीषण रूप लिए हुए है, ये और अधिक भयानक होगी और वैसी स्थिति में फिर इसका परिणाम क्या होगा, ये बात अलेक्जेंडर दुगिन की के कथनी से समझ में आता है। इसीलिए जब आज अलेक्जेंडर दुगिन ये बात कह रहे थे कि Ukraine ने जब उनकी बेटी की हत्या की तो उसी दिन वो भी मर गए थे। वो ये कह रहे थे कि अगर Ukraine का मकसद था उनकी हत्या करने का तो इसमें वो सफल हो चुके हैं, क्योंकि अब दारिया नहीं है और मैं भी अब जिंदा नहीं हूँ, मैं अब एक जिंदा लाश हूँ। तो वैसी स्थिति में उनके मुंह से कही हुई वो बात अब लगता है कि यही पुतिन की वॉर स्ट्रेटजी का सबसे बड़ा प्लान है। तो अगर आप ये डिकोड करना चाहते हैं कि रूस के दिमाग में क्या चल रहा है, पुतिन की प्लानिंग क्या है, तो आप अलेक्जेंडर दुगिन की उन भविष्यवाणियों को जो उन्होंने tv 9 से कहा है, इसे बार-बार सुनिए, क्योंकि ये सुनना इसलिए आवश्यक है क्योंकि इसे सुनकर आपको समझ में आएगा कि हमारा भविष्य कब तक है, मानवता कब तक बची रहेगी, हम और आप अगले कितने दिनों तक बचे रहेंगे। और इन सब के लिए आप अलेक्जेंडर दुगिन के उन शब्दों पर गौर करिए जो वो कह नहीं रहे हैं, लेकिन उनके कहने का मतलब वही है। जब वो ये कहते हैं कि या तो रूस विजयी विजयी होगा या फिर ये युद्ध तब तक चलेगा जब तक दुनिया खत्म नहीं होगी, और जब दुनिया खत्म ही नहीं होगी, जब दुनिया रहेगी ही नहीं, तो फिर हम और आप कैसे रहेंगे। ये बात वही हो गई जो प्रेसिडेंट पुतिन कहते थे कि वो इस दुनिया का क्या करेंगे जिसमें रूस नहीं होगा। यानी पुतिन और दुगिन एक साथ एक ही तरह से वही बात कह रहे हैं कि इस दुनिया में जब रूस विजयश्री को हासिल करेगा तब दुनिया बची रहेगी, अगर रूस हार गया तो दुनिया खत्म हो जाएगी। क्यों? क्योंकि फिर रूस अपनी साख के लिए वो सब कुछ दांव पर लगा देगा जो रूस के पास है। और रूस के पास ऐसे हजारों भीषण परमाणु बम हैं जिसके जरिए वो पूरी दुनिया का कई बार सर्वनाश कर सकता है। कुछ बम रूस की तरफ से चलेंगे और कुछ बम दूसरे तरफ से चलेंगे, लेकिन हर परमाणु हमले के साथ इस दुनिया का विनाश तय है। और यही बात अलेक्जेंडर दुगिन कहना भी चाह रहे थे और यही बात उन्होंने हमसे tv 9 पर कही। अगस्त महीने में उस हादसे के बाद से सबको ये समझ में नहीं आ रहा था कि दुगिन अगर चुप हैं तो क्या पुतिन के लिए दबाव है। लोगों ने कहा कि पुतिन और दुगिन के बीच मतभेद हो गया, लेकिन आज उन्होंने खुलकर कहा कि वो प्रेसिडेंट पुतिन के साथ हैं, वो रूस की सेना के साथ है और रूस सही दिशा में आगे बढ़ रहा है। ये लड़ाई लंबी चलने वाली है और ये लड़ाई तब तक चलेगी जब तक रूस अपने लक्ष्यों को हासिल नहीं कर लेता है। और रूस का लक्ष्य केवल कीव को जीतना नहीं है, रूस का लक्ष्य केवल जेलेंस्की को गद्दी से हटाना नहीं है, रूस का लक्ष्य Ukraine के उन चार राज्यों को अपने में विलय करके चुप बैठने का नहीं है, बल्कि रूस का लक्ष्य उस साम्राज्य को हासिल करने का है जो महान पीटर के समय था। रूस का लक्ष्य अमेरिका और पश्चिमी ताकतों की उस लड़ाई का मुकाबला करने का है जहां पर उन्हें लगता है कि अमेरिका पूरी दुनिया में अपना वर्चस्व स्थापित कर रहा है। और वैसी स्थिति में जब रूस लड़ाई लड़ रहा है तो फिर रूस जीतने की हर वो कोशिश करेगा। रूस के पास जो हथियार है उन सब हथियारों का वो इस्तेमाल करेगा। और रूस के पास ऐसे ऐसे परमाणु हथियार हैं जिसके बारे में अमेरिका को भी पता है कि अगर उन्होंने इस्तेमाल किया तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। तो क्या दुनिया के खत्म होने तक यह युद्ध चलेगा या फिर अमेरिका और पश्चिमी देश दुनिया को बचाने के नाम पर पुतिन को यह युद्ध जीतने देंगे? ये फैसला अमेरिका और पश्चिमी देशों को करना है, लेकिन इस मानवता की रक्षा की खातिर ये जरूरी है कि ये युद्ध खत्म हो, क्योंकि ये युद्ध अगर खत्म नहीं हुआ तो फिर मानवता नहीं बचेगी, दुनिया का सर्वनाश हो जाएगा। और यकीन मानिए, अलेक्जेंडर दुगिन जो बात कह रहे हैं यही बात पुतिन करने भी जाएंगे। और इसीलिए बार-बार हम आपको अलेक्जेंडर दुगिन की उन बातों को सामने ला रहे हैं, क्योंकि अब समय है जब इन बातों पर गंभीरता से विचार किया जाए। यकीन मानिए, जब प्रेसिडेंट पुतिन परमाणु बम के इस्तेमाल के को लेकर कोई बात कह रहे हैं तो वो वाकई में गंभीर हैं।
इस बात को लेकर क्रेमलिन गंभीरता से विचार कर रहा है कि आने वाले दिनों में अगर nato के साथ सीधे सीधे मुकाबला करना पड़ा, अमेरिका के साथ सीधे सीधे लड़ाई लड़नी पड़ी, तो फिर रूस अपने हर उस हथियार का इस्तेमाल करेगा जो उनके तर्कस में है। यानी रूस अपने उन ब्रह्मास्त्रों का इस्तेमाल करेगा, फिर उसका परिणाम चाहे जो हो, फिर चाहे दुनिया बचे या ना बचे, क्योंकि रूस को विजय श्री चाहिए। रूस हार नहीं सकता है, रूस हार बर्दाश्त नहीं कर सकता है। प्रेसिडेंट पुतिन किसी भी कीमत पर अपने कदम को पीछे नहीं हटाएंगे। और ये सारी बातें दुगिन आज tv 9 के जरिए पूरी दुनिया को बता रहे थे। उस दिन जिस दिन उनकी इकलौती बेटी दारिया का जन्मदिन था, उस दिन पुतिन के मन में क्या चल रहा है, पुतिन की प्लानिंग क्या है, वो सब बात दुगिन ने अपने दिल से कहते हुए वो सारे राज खोल दिए हैं। और उन राज को जानकर अब हम सबको सतर्क होने की ज़रूरत है कि इस दुनिया को अब शांति चाहिए, इस दुनिया को ये युद्ध खत्म करना पड़ेगा। और इस युद्ध के खात्मे के लिए ये ज़रूरी है कि सब कोई पहल करे, तब हम, तभी हम आप बचे रहेंगे, तभी रूस भी बचा रहेगा, तभी Ukraine भी बचा रहेगा, तभी अमेरिका भी बचा रहेगा, और 5000 किलोमीटर दूर यहाँ से हमारा भारत और बाकी दुनिया भी बची रहेगी। तो आज बस इतना ही। मास्को से लगातार हम आपको इस तरह की खबरें देते रहेंगे और बताते रहेंगे कि इस युद्ध क्षेत्र में क्या हो रहा है। आज इजाज़त दीजिए, शुक्रिया।